है लो एक वेलकम बैक टो मैं चैनल एनल अमेजिंग टिप्स आज हम बनाएंगे नेनवा की बहुत ही स्वाधिश सब्जी बिल्कुल ही अलग तरीके से और बिल्कुल नहीं सिंपल तरीके से बनाएंगे फ्रेंट्स जो कि खाने में बहुत ही ज्यादा स्वाधिश लगता है क अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज एक लाइक कर दीजेगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब कर लिजिएगा क्योंकि मैं आपके लिए बहुत ही इजी रेसेपी लाती रहती हूं और बेल आइकउन को प्रेस कर लिजिएगा ताकि हमारे आने व और नेनुबा किसे बोलते हैं क्योंकि मेने सब्जी डाल ली ती नेनुबा किसे बोलते हैं तो शेटेश निकाल लेंगे तो चुनि में निकाल कर तरह एक करेंगे अर्व में जिसaris करेंगे都是 बोली हो और यहां तो मैंने इस तरीके से क्ट करेंगे तो चलिए मैं सभी नैनुग। in लाख़ी आप कर लिया है। पानी से एक पानी सीन और फ्रेंट्स मैंने आप यहां प्राव्थी कलीया है यह2 लाविश प Ton लगत लिया है सबनालमिस प्रावडर एंट करेंगे एँद्मिन मैं टेस्ट के कॉल ऑचिजी और लस्ट का पेस्ट भी कर देंगे अगर सबस्क्राइब में मिर्च पो चर्ता लाब हो जाता है है उसी को मैंने हम प्लंप सकते हैं हैं बिलकुल ह्यरा वाला लाल-सुखी मिर्च भी डाल सकते हैं तो लाल जो हरी मिर्च एठी साल ने म्साले रखें तेस्लार की डेंगे पनाईए बाद hell между sack to apples on aique ही मेर कोछ जैगा ने काला तरी चैंड हो जाएगा तो मसाल कटी वे निनığını को डाल देंगे तो जो भी क्टी वे निनिवाा अई मिक्स करेंगे और अब होगी समाली दोकी छोड这 नेनुवा बार में पानी छोड़ देता है तो बस हम इतना ही पानी डालेंगे और इसे मिस्क करके हम हाई फ्लेम पर ढखकर पकने के लिए छोड़ेंगे ताकि मसाले के साथ पर पक जाए और नेनुवा भी सॉफ्ट हो जाएगा तो ढख देते हैं और फिर में से बीच में चे अब हम इसे ढखकर और पानी सुखने देंगे थोड़ा सा और तो मैंने इसे पानी सुखने के लिए छोड़ दिया था और अभी जो है पानी इसमें का लगभग सुख चुका है हाई पर हम इसे कल्ची के हिल्प से कुछ इस तरीके से प्रेस करते हुए भूनेंगे और निन तो दस मेट हो चुका है और आप देख सकते हैं सबजी बिल्कुल नहीं खाने के लिए रेडी है और इसका कलर भी बहुत ही प्यारा दिखाई दे रहा है बहुत ही डिलिसियस और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिश लगता है तो आप खुछ भी देख सकते हैं क खाने में बहुत ज़्यादा स्वाधिश लगता है आप इसे राइस पराठिया पुड़ी किसी की साथ भी खा यह बहुत ज़्यादा स्वाधिश लगता है तो आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी है में नीचे कमेंट बोक्स में जरूर बताइएगा और अगर रेसिपी बुरी में फ्रेश सब तक के लिए धन्य बात